आयुर्वेद में बहुत तरह की जड़ी बूटियों का उपयोग किया जाता है। इसमें से बहुत सी ऐसी जड़ी बूटी भी है जिनका नाम शायद ही कभी सुना हो। उसी जड़ी बूटी में से एक है खूबकला। जैसा इसका नाम है वैसा ही इसका काम भी है। इस खूबकला में इतनी आयुर्वेदिक खूबियां हैं कि इससे बहुत से उपचार किए जा सकते हैं। खूबकला के बीजों का उपयोग दमा, टाइफाइड, बवासीर, खांसी आदि उपयोग में लाया जाता है। दिखने में इसके बीज बिल्कुल सरसों की तरह होते हैं और स्वाद में ये थोड़ा तीखा और तासीर इसकी गर्म होती है। खूबकला को लोग घरेलू उपयोग में भी करते हैं, लेकिन इसके सेवन का सही तरीका क्या है और इसके सेहत के लिए क्या फायदे हो सकते हैं और क्या नुकसान, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। khubkala ke fayde। खूबकला से बढ़ाएं भूख। कई लोगों को भूख न लगने की समस्या होती है, जिससे सेहत पर धीरे धीरे असर पड़ने लगता है। अगर आप भूख बढ़ाने के लिए खूबकला का इस्तेमाल करते हैं तो कुछ ही दिनों में आपकी भूख बढ़ जाएगी। कमजोरी को करेगा दूर। खूबकला में ऐसे पोषक तत्व मौजूद होते हैं जिससे कमजोरी को दूर किया जा सकता है। इसका नियमित सेवन करके आप खुद की इम्यूनिटी बढ़ा सकते हैं। इसको दूध के साथ मिलाकर सेवन किया जा सकता है। अस्थमा और खांसी में करे इस्तेमाल। अगर किसी को अस्थमा और खांसी की समस्या है तो ऐसे में खूबकला के सेवन से इसे ठीक किया जा सकता है। खूबकला के सेवन से जमा हुआ कफ निकालने में आसानी होती है। इसको लेने के लिए आप गर्म पानी में खूबकला और मुनक्का को साथ में पकाएं, फिर इसका सेवन करें। इससे खांसी और दमा जैसी समस्या भी ठीक की जा सकती है। बवासीर में लाभकारी। बवासीर आज के समय में बहुत आम बीमारी बनती जा रही है। बवासीर के चलते गूदे में बहुत तकलीफ और खून का निकलना भी होता है। इस बीमारी को जड़ से खत्म करने के लिए खूबकला का पाउडर बनाएं और एक चम्मच नियमित तौर पर इसका दूध या पानी के साथ सेवन करने से बवासीर में बहुत जल्दी आराम मिलेगा। टाइफाइड में है लाभदायक। अगर टाइफाइड में खूबकला का इस्तेमाल किया जाए तो मरीज को बहुत जल्दी आराम मिल सकता है। इसे आप पानी और दूध में पकाकर ले सकते हैं या मुनक्का और खूबकला को दूध में पकाकर भी इसका सेवन किया जा सकता है। खूबकला के नुकसान। खूबकला के वैसे तो ज्यादा नुकसान नहीं है, लेकिन गर्भवती महिलाओं को इसका ज्यादा सेवन नहीं करना चाहिए। दरअसल खूबकला की तासीर गर्म होती है, जिसके चलते मिसकैरेज होने का खतरा बहुत ज्यादा होता है। खूबकला जरूरी नहीं सभी को लाभ पहुंचाए, कई बार इससे एलर्जी होने का खतरा भी हो सकता है, इसलिए किसी डॉक्टर की सलाह से ही इसका सेवन करें। तो दोस्तों, इस तरह की और जानकारी युक्त वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।